हेलो एब्रिवन वेल्कम यू आल दे स्ट्रगलर्स ऑन यूर ओन चैनल दा अलिमिटेट स्ट्रगलर आप सभी का एक बार फिर आपके अपने चैनल दा अलिमिटेट स्ट्रगलर में बहुत बहुत स्वागत है जैसा कि आप पढ़ पा रहे होंगे कि एक एच पी यू आई यू आई लस बी ए एलल बी के अडमिशन नोटिफिकेशन जो है आ गई है वो जारी कर दी है हिमाचल प्रदेश उनवर्सिटी ने और अपनी ऑफिशियल साइट पे उसने आज ही एच पी ने जो है अप्लोड किया नया जो एडमिशन ब्राउसर है ठीक है जो प्रोस्पेक्टर्स है ये प्रोस्पेक्टर्स जिसको हम बोलेंगे वो आज ही अप्लोड किया है अपनी ऑफिशियल साइट पे तो प्लस टू पास जो स्टूडेंट है उनके लिए बहुत अच्छी अपॉर्टिनिटी है उन्वेस्टी इंस्टूट अफ लीगल प्रोसीजर है पूरा इसकी अपलाई करने के लिए सब कुछ इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे आज और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी कि हमारा जो चैनल है दानलिम्टेड स्ट्रॉगलर उसको आप सब्सक्राइब कर लें और ब इस वीडियो में और यहां पर जो है नया जो सैसन है 2020-21 में अडिमिशन का जैसा कि अभी यूजी सी की गाइडलाइन आई थी इनिवर्सिटीज के लिए कोबिड-19 के चलते कि किस तरह से जो है रेगुलेशन एक जारी किया गया था यूजी सी की तरफ से और उसमें एक 2020 जो है 30 जून 36 2020 last date for submission of online application form है और अगर आपने कोई उस application में कोई correction करनी है कोई आपसे गलती रह जाती है या कोई detail update करनी है तो 7 जुलाई 2020 तक आप कर सकते हैं 30 जून 2020 पांच बज़े तक जो है वो application जो है वो आप submit कर सकते हैं और अभी interview कब होगा counseling कब होगी क्या procedure रहेगा आप डिसकस करेंगे लेकिन interview और counseling का भी भी कुछ भी display नहीं किया गया है ठीक है कौनसी list कब लगेगी कोई date announce नहीं की गई है क्योंकि COVID-19 के चलते अभी lockdown चला हुआ है जिसकी वज़े से कहपाना मुस्किल है कि कब जो है वो date of admission होगी कब जो है interview conduct किया जाएगा फिलहार आ आप अगर online apply आपने करना है और इसके लिए online ही आपको apply करना पड़ेगा तो इसके लिए मैंने website का link जो है बो नीचे दे रहा है प्रोस्पेक्टस जो है आप डाउनलोड कर सकते हैं और admission का जो link है वो भी मैं वहाँ पे attach कर दूँगा आप उसको follower के apply कर सकते हैं यह जब आप link open करेंगे admission वाला तो उसमें आपको इस तरह सी screen दिखाई देगी और यहाँ पे BALLB जो है आपने वो click करना है और फर्दर आपने अपने जो अपडेट से डिटेल्स है वो अपडेट करनी है भरनी है अब बात करें इस course की तो यह आपका जो है वो 5 year integrated course रहेग और 30 course जो होंगे आपके वो BA वाले subjects के जो होंगे 30 credit ठीक है तो यह इस तरह से रहेगा और इसमें eligibility की बात करें तो essay student जिन्होंने प्लस 2 अभी की है जब प्लस 2 कर चुके हैं वो उसको इस course के लिए apply कर सकते हैं general category में 50% marks आपके होने चाहिए ठीक है SCST category में 45% marks आपके होने चाहिए और physically disabled है कोई person तो उसके लिए जो है general में 50% और अगर SCST category है तो 45% marks जो होने चाहिए age limit की बात करें तो maximum age limit जो है वो general category में 20 साल SCST के लिए 22 साल रखी हुई है physically disabled person है उसके लिए 25 साल general में और 17 साल SCST के लिए रखी हुई है अगर कोई इससे ज़्यादा age limit का होता है यानि कि 6 month का अगर ज़्यादा इससे उपर है age limit तो वो बाइस चांसलर का approval लाकर के admission के लिए apply कर सकता है इसके अलावा जी plus two आपकी होनी चाहिए ठीक है किजी भी recognize board से और procedure क्या है इसके लिए आपको online apply करना है सबसे पहले तो ठीक है link मैंने आपको बता दिया है और description में इसको add कर दूँगा उसके बाद जो है इसमें बिलकुल clear लिखा है कि जो plus two का academic merit हो गया academic record होगा student का उसके बेस पे एक merit बनेगी merit बनने के बाद students को notify किया जाएगा और उसको interview के लिए call आएगी और interview एक बाइवा voice होगा candidate का उसके बाद जो है फर्दर एक merit list और बनेगी जो की UILS University Institute of Legal Studies के जो notice board होगा उसके ओपर लगाई जाएगी और फिर जो है candidate जो है बो admission ले सकेगा उसके हिसाब से अब बात करें intake capacity की तो 75% seat जो है वो हिमाचल के students के लिए हिमाचल से जो belong करते हैं उनके लिए reserve है 25% जो seats है वो open to all है उसमें कोई भी fight कर सकता है 15% seat जो है वो schedule cast of हिमाचल के लिए reserve है इसके साथ 7.5% seat जो है वो schedule tribe of हिमाचल परदेश वालों के लिए reserve है और 5% seat जो है वो हिमाचल परदेश के ऐसे student जो 40% disabled है उनके लिए रखी गई है दो seats जो है अभी तक percentage में बात हुई अब seats पर बात आती है तो दो seats जो है single girl child के लिए दो seats जो है जो है जो migrants है उनके लिए और अगर कोई सब्सक्राइब है उनके लिए भी non-subsidized category में तीन seats जो है वो रखी गई है इसके बाद numbers में बात करें तो 120 सारी total seats है जिसमें से 75 seats जो है वो subsidized है ठीक है और 45% 45 seats जो है वो non-subsidized category की है और इसमें two seats reserved for single girl child two seats for reserved for जम्मुगंड कस्मीर migrants और three seats for reserved for हिमाचल परदेश इनवर्सिटी इंप्लाइज जो है non-subsidized category का ठीक है और अदर चार्जी अलग से अदर चार्जी में इन्होंने कुछ जो है चार्जी बताए हैं और कुछ special UILS के चार्जी है अलग से जो की चार्जी और यह आपको बता दें कि 17,000 सॉरी 10,400 जो है वो UILS के अपने चार्जी है कुल मिला करके 17,030 रुपए यह चार्जी होते हैं इसके बाद आपको जो फीस टक्चर है जो फीस है आपको दो इंस्टॉल्मेंट में पे करनी होती है तो मई में एक अनमंबर में फस्ट वाली जो फीस रहेगी वाट डेट ऑफ एडमिशन के दौरान आपसे ली जाएगी उसके बाद जो है आप फर्दर जैसे प्रोसीजर सिस्टम इसमें रहेगा और कौन-कौन से कॉर्स यह डिस्पले हैं आपको शायद क्लियर ना हो इसमें और इसको डिसकस करने की जुरूरत भी नहीं है अभी तो यह सारे इन्होंने कॉर्स कंटेंट बताया है कौन-कौन से सब्जेक्ट्स रहेंगे क्या-क्या क्रैडिस रह ठीक है और कब वेकेसं रहेंगी चुटियां रहेंगी वो कुछ भी डिसाइड नहीं है क्योंकि कोबिड-19 के चलते सब कुछ लॉकडाउन चला हुआ है जैसे ही कुछ हल चल होती है लॉकडाउन ओपन होता है सारी चीज जो है वो नोटिफाई कर दी जाएगी उनिवर्सि स्टूडेंट्स हैं जो पास जिन्होंने अभी प्लस्टू की है एक बहुत अच्छी अपॉर्चनिटी है और अपने कैरियर को जो लीगल स्टडीज में जो एडवोकेसी में या इसमें बनाना चाते हैं ठीक है वो बहुत अच्छी अपॉर्चनिटी है और पांच येर का इंट bathroom कोर्स है जिसमें आपके दो डिग्रीज होती है अगर आप सैपरेटली बीयर करेंगे और सेपरेटली एलल बी करेंगे ग्रेडेशन के बाध रापके लगते हैं तो टे इस वेडर कि आप पांच साल में में जो में जो इंट सीब्सक्राइब करें और सेर करें आपके को क्वाईरी होते हैं, you can mail me on sksanghand666 at gmail.com, call कर सकते हैं, whatsapp कर सकते हैं, 7627096162 पे, thank you, thanks a lot.